राम राम किसान भाइयों, कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करता हूं आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। भगवान से प्रार्थना करता हूं आप सभी लोग सदैव सुखी और संपन्न रहें। VP cow lover channel पर आप सभी लोगों का दिल से स्वागत है और VP cow lover channel की तरफ से आप सभी लोगों के चरणों में नमस्कार। आज का टॉपिक है किसान भाइयों, हमारे गाय भैंस सर्दी से बचाव कैसे करें। हम लोग अक्सर परेशान रहते हैं, सर्दियों की सीजन शुरू होती है और हमारे पशुओं को दिक्कत होने लगती है। कहीं हम उनके ऊपर ढकते हैं, कपड़े से ढकते हैं, कभी उनके ऊपर झूल डालते हैं, कभी बोरा डालते हैं, कभी उनके लिए ऐसा स्थान चूज करते हैं जहां पर हमारे पशु को बिल्कुल किसी प्रकार की हवा न लगे। जब सर्दियां आती हैं हम अपनी तैयारियों में लग जाते हैं कि हमारे पशुओं को किसी प्रकार की कोई सर्दी नहीं लगनी चाहिए। लेकिन कुछ हमारे किसान भाई ऐसे हैं जिनके पास आज भी सिर्फ और सिर्फ रहने के लिए मकान है, पशुओं को रखने के लिए उचित व्यवस्था नहीं है। न ही उनके पास कोई शेड है जिसमें वो अपने पशुओं को बांध दें, और न ही उनके पास इतने बड़े-बड़े कमरे हैं जहां पर वो अपना पालन पोषण कर सकें। अब बड़े-बड़े डेयरी मालिक होते हैं, उनके पास बड़े-बड़े हॉल होते हैं और बड़ी टीन शेड होती है, उनमें वो अपने पर्दा वगैरह लटका देते हैं। लेकिन कभी-कभी मैंने देखा हुआ है करीब-करीब 40% किसान आज भी ऐसे हैं जिनके गाय भैंस आज भी सड़कों पर और घर से बाहर घर के सामने बांधी जाती है। उनको बहुत भयंकर सर्दी लगती है, कोहरा पड़ रहा है, बूंदाबांदी भी होती है और पशु बीमार हो जाते हैं। लेकिन हम चाहते हैं आपके पशु बाहर ही बंधें, कोई बात नहीं, चिंता नहीं कीजिए बिल्कुल भी, हम है ना। आपके पशु बाहर बंधेंगे, कोहरा पड़ेगा, हवा भी चलेगी, लेकिन किसी प्रकार से आपके पशु को कोई दिक्कत नहीं होगी, आपके पशु को सर्दी नहीं लगेगी बिल्कुल किसी तरीका से। कभी आप लोगों ने ऐसा सोचा नहीं होगा कि ऐसा भी कोई तरीका है जिसके द्वारा हमारे पशुओं का बचाव हो सकता है। आपने अक्सर देखा होगा गौशाला वगैरह हैं, जितनी भी गौशालाएं हैं वहां पर बहुत लंबा चौड़ा एरिया होता है। उस गौशाला में चारों तरफ से पर्दा लगे हुए होते हैं, ठीक, लेकिन अधिक गायें होने के कारण वहां पर एक दूसरे की गर्मी से अपना बचाव रखे रहती है, उनको गर्मी लगती है। लेकिन आपने कभी इस चीज का प्रैक्टिकल किया है, जो पशु हमारे सड़कों पर घूम रहे हैं वो कहाँ पर बैठते होंगे? उनके लिए कहीं पर कोई टीन सेट की व्यवस्था है या फिर कहीं पर कोई ऐसी मकान बना हुआ है, ऐसा कोई कमरा बना हुआ है जहाँ पर वो बैठ सकें? ऐसा तो कोई नहीं है। अक्सर वो पेड़ों के ही नीचे बैठते हैं। उन्होंने अपने बॉडी को प्रकृति के अनुसार ढाल लिया है और वो खुले आवास में जी रहे हैं। इसी प्रकार से ऐसी आज मैं विधियाँ लेकर आया हुआ हूँ कि आप अपने पशुओं को सर्दियों में खुले में रखेंगे, लेकिन सर्दी नहीं लगेगी। अक्सर होता क्या, हम कब खबर लेते हैं कि जब हमारी गाय भैंस को जुकाम हो गया, बुखार हो गया, निमोनिया हो गया, इसके बाद हम कहते हैं कि वास्तव में हमारी गाय को सर्दी लग गई है। लेकिन हमारे यहाँ इसी चीज पर रिसर्च चल रही है कि हम अपने अधिक से अधिक गरीब किसानों का भला कैसे कर सकें। तो आज का नंबर वन और यूनिक फार्मूला लेकर आया हुआ हूँ कि पशु के ऊपर आपको कोई कपड़ा नहीं डालना सर्दियों में, कोई भी बोरा फट्टा नहीं डालना, पशु को ढकना नहीं है। जिस तरीके से आप अपनी गाय भैंस को रखते चले आ रहे हैं उसी प्रकार से खुले में रखिए, जहाँ मन आए वहाँ बांधिए। लेकिन आइडिया तो समझ लीजिए, आइडिया क्या है, कौन सा तरीका, कौन सा फार्मूला, वो तो समझ लीजिए। जब तक आप फार्मूला को नहीं जानेंगे तब तक भैया खुले में बांधेंगे तो बीमार हो जाएगा पशु आपका। इसलिए मेन चीज क्या है, वीडियो को पूरा देखिएगा और आइडिया को समझ लीजिएगा, कौन सा फार्मूला हम लेकर आए हुए हैं रिसर्च करने के बाद में। तो सबसे पहली चीज है भाई साहब, आपको 100 ग्राम एरंड जिसको हम बोलते हैं और कुछ कुछ जगह पर अरंडी भी बोलते हैं, कुछ जगह पर अंडी बोलते हैं, इसका आपको 100 ग्राम तेल लेना है, अंडी का तेल, कैस्टर ऑयल, इसको 100 ग्राम लेना है। और 100 ग्राम आपको जैतून का तेल लेना है, जिसको हम ऑलिव ऑयल बोलते हैं इंग्लिश में। दो तेल हो गए। तीसरा आपको लेना है सरसों का तेल 100 ग्राम। तीनों तेल हमें 100-100 ग्राम मात्रा में ले लेने हैं। जो भी ये तेल हैं, इन तेलों में से सरसों के तेल को हमें गर्म करना है। इसमें क्या-क्या मिलाना है, एक तो हमें जायफल लेकर आना है, उस जायफल को बारीक पीस लेंगे, पीसने के बाद में उसी तेल में डाल देंगे। और करीब करीब 25 ग्राम लहसुन, ये भी हमें उसी तेल में डाल देना है।
तीसरे नंबर पर 25 ग्राम आमा हल्दी, ये भी इसी तेल में हमें डाल देनी और वो तेल अच्छी तरीका से हमें गर्म कर लेना है। जब वो तेल गर्म हो जाए, उसके बाद में वो सरसों वाले तेल को हम चाय छानने वाली छलनी से छान लेंगे। फिर क्या करेंगे, जितने भी हमारे दो एक्स्ट्रा तेल बचे हुए हैं, एक तो सरसों अंडी का तेल बचा हुआ, एक जैतून का तेल ऑलिव ऑयल बचा हुआ, इनमें उसी फ्राई किए हुए सरसों के तेल को हमें मिक्स कर देना चाहिए। जब हम मिक्स कर देंगे, फिर 10 ग्राम इसमें लाहौरी नमक पीस करके मिला देंगे। ये हमारी एक संजीवनी बूटी तैयार हो गई है सर्दियों के लिए। अब इसको प्रयोग कैसे करना है, जितने भी हमारे गाय भैंस सींगों वाले हैं, जिनके सींग होते हैं, हॉर्न होते हैं मोटे मोटे, सभी लोग जानते हैं, जितने भी सींगों वाले हैं उनके सींगों पर सप्ताह में एक बार ये तेल लगाना है। जैसे सपोज कीजिए ये ये सींग है गाय भैंस का, इस पूरे सींग पर हमें तेल लगा देना है। और अधिक से अधिक तेल कहां पर लगाएंगे, जहां पर ये सींग की जड़ होती है उस जड़ पर अच्छी तरीका से हम तेल लगा देंगे, बल्कि दो चार बूंद वहां पर, दो चार ड्रॉप हम उस तेल को वहां पर डाल देंगे। कहां पर? सींग की जड़ पर। सप्ताह में एक बार करना है। जब हम देखें कि हमारे पशु ने सींग गंदे कर लिए, मिट्टी लगा ली है या फिर वो तेल हट चुका है, उस दौरान हमें दोबारा फिर से वहां पर तेल लगा देना चाहिए। और जो पशु हमारे ऐसे होते हैं जिनका हम्प होता है, जिनका यानी पीठ के ऊपर, एक कंधा के ऊपर, शोल्डर के ऊपर इस प्रकार से एक गोल हम्प होता है, जिसको हमारे यहाँ ठाठा बोलते हैं, उस हम्प पर हमें करीब करीब 10 ग्राम तेल लगा देना। कौन सा? जो हमने बनवाया है वो वाला तेल आप सप्ताह में एक बार लगाएंगे। यदि कहीं पर संवेदनशील स्थिति आ रही है कि पशु डेली मिट्टी में बैठता है, तो हम या उसे नहला रहे हैं, पशु को धूप निकली और हमने नहला दिया, उस दौरान हम सप्ताह में दो बार भी उस तेल को प्रयोग कर सकते हैं। कहां पर? एक तो सींगों पर और दूसरे प्रयोग करेंगे कहां? उसके हम्प पर, जो यहाँ पर शोल्डर पर एक हम्प होता गोल, उसके ऊपर लगा देंगे। अब आती मुख्य बात, आप कहोगे भैया हमारी तो गाय मुंडी है, उसके सींग ही नहीं तो हम कहां लगाएंगे? कोई बात नहीं, जहाँ पर आपने सींग दगवाए थे, उसके सींग नष्ट करवाए थे, वो स्थान तो भैया सुरक्षित है। यहाँ पर सींग था और यहाँ से सींग हमने दबवा दिया केमिकल से या किसी और तरीका से इसको दबा दिया, खत्म करवा दिया सींग को, सींग निकला ही नहीं, तो हम उसी स्थान पर तेल लगा देंगे अच्छी तरीका से, जो भी हमने सींग दबवाया वहाँ पर हमने तेल लगा दिया। उसके बाद में कहाँ लगाएँगे हम पर केवल दो जगह आप इस तेल का प्रयोग कीजिए, सप्ताह में केवल एक बार करना है। यदि आप दो बार तीन बार सप्ताह में प्रयोग करते हैं तो और ही अच्छी बात है, आपकी सर्दियों से बचाव हो जाएगा, सर्दी नहीं लगेगी पशु को। जब कहीं सर्दियों में बारिश होती है, उस बारिश में हमारे पशु भीग जाते हैं, दोबारा भैया उसको अच्छी तरीका से कपड़े से साफ करो भीगे हुए पोर्शन को, बॉडी को, और उस पर सींगों वाले संग सिर पे हम तेल लगा देंगे, ये वाला जो बनाया हुआ फॉर्मूला, और वहीं सोल्जर पे लगा देंगे। दो जगह आपको तेल का प्रयोग करना है, आपकी सर्दियों से आपके पशुओं की अच्छी तरीका से सुरक्षा हो जाएगी, आपके पशु बीमार नहीं पड़ेंगे और न ही सर्दी जुकाम निमोनिया कोई भी दिक्कत नहीं होगी। तो अब अपने नए अन्नदाताओं से, जो भी हमारे नए अन्नदाता, हमारे देश प्रेमी, हमारे भाई जो भी नए हैं, उन सभी से निवेदन है कि आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे हमारी अगली आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। और उम्मीद करता हूं आज की वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी, और फिर मिलता हूं एक नई समस्या और उसके समाधान के साथ में। तब तक के लिए जय राम जी की।